नमस्कार विवर्स आप सबको मेरे चैनल में स्वागत है विवर्स आज एक और इंपोर्टेन विशे में वारता लेकर आप सबके लिए उपस्तित वाहूं आज का विशे है मिथुन राशी यानी की जैमिनी जोरियाक साइन वाले वैक्तियों का नवंबर दोहजार अठारा प्लानेटरी ट्रांजिट ग्रहों के गोचर को देखते हुए उनके बारे में क्या कहा जा सकता है यानी की नवंबर दोहजार अठारा मिथुन राशी वालों का इन जेनरल कैसा जाने वाला है मैं बता दूँ विवर्स जैमिनीन प्लानेट मरकरी के इंफ्लुएंस में पूरा जीवन वैतीत करते हैं मरकरी आपके जीवन का बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट को कंट्रोल करता है यदि जनम कुंडली में मरकरी यानि की बुद्ध ग्रह स्ट्रॉंग है तो कभी भी फाइनेशिल प्रॉब्लम्स नहीं आएगी आपका इंटेलिजन्स आईक्यू बहुत उम्दा किसम का होगा आप नर्व्स रिलेटिट बिमारियों से सफर नहीं करेंगे जीवन के कुछ फैसले ऐसे लेंगे जहां आपको बहुत लाब फाइनेशिल गेन, इंटेलेक्चिल गेन, स्कॉलिस्टिक गेन प्राप्थ होगा शिक्षा के छेत्र में बुद्ध ग्रह स्ट्रॉंग होने पर काफी उपलब्धियां प्रदान करता है मिथुन राशी वाले लोग बहुत इंस्पाइरिंग नेचर के होते हैं परन्तु इनके नेचर में हमेशा एक डूवल दूई सभाब के होते हैं आप इनके बारे में ये प्रिडिक नहीं कर सकते कि वे पर्टिकुलर तरीके से वैवार करेंगे दो प्रकार का वैवार मिथुन राशी वालों के आचार विचार में देखे जा सकते हैं इन लोगों को बहुत इंटरेस्ट होता है डांस, आर्ट्स, म्यूजिक ऐसा जोतीशिये टेक्स्ट का कहना है यह लोग लवर ओफ एंटेटेन्मेंट होते हैं, यह लोग बोर नहीं होते हैं और अपने मेंटल केपैसिटी से, दिमागी शक्ती से खूब पैसा कमाते हैं शौरत, नाम, प्रसिद्धी, समरिद्धी कमा कर दुनिया में अपना नाम छोड़के जाते हैं मैं यह यह बता दू, मितुन राशी वालों के लिए यह इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका मरकरी प्लानेट यानि की बुद्ध ग्रह जनम कुंडली में पावरफुल है या कमजोर है मित्र राशी में बैटा है या शत्रू राशी में वरेजमान है पाप ग्रहों से द्रिस्टी पारा है कुंडली में या शुप ग्रहों से द्रिस्टी पारा है अगर पाप ग्रहों से पिडित है तो आपको जीवन भर financial problems रहेगी सिख्षा में बाधा आएगा, अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी अच्छे communication नहीं कर पाऊगे जिन्दगी में दिमागी गलतियां करके खुदी loss खाऊगे अगर शुप ग्रहों से द्रिस्टी है, बुद्ग्रह पर और बुद्ग्रह कुंड़ी में अच्छे स्तान में विर्जमान है तो बहुत सुख, समृद्धी, बड़ा पत, कम उमर में शादी होना बहुत finance प्राप्त करना, बिजनस के अंदर बहुत ग्रो करना किसी नौकली के अंदर में रहते हुए भी अपने बिजनस को बहुत बड़े मकाम में ले जाना या बहुत अच्छा पढ़ाई की छेत्र में कॉन्ट्रिबूट करना finance, insurance, banking tops, heads, अच्छा administrator बनवाता है acting का मिथुन राशी वाले गुरू होते हैं देश के बहतरीन actors और actress जिन्होंने अपना अमिट नाम छोड़ा है मिथुन राशी वाले देखे जा सकते हैं ये लोग बोलने की कला के महिर होते हैं और बहुत creative किसम के लोग होते हैं मित्रों आईए जानते हैं नवंबर का महिना मिथुन राशी वालों का कैसा जाने वाला है मित्रों मिथुन राशी के second house जिसे astrology में बहुत important house माना जाता है आपके domestic happiness आपका health, आपका fortune, आपका misfortune, आपका speech, आपका communication आपके शरीर के चेहरे का भाग, आई, throat, neck, chin इस सारे चीजें second house से जोतिश के अंदर जाना जाता है आपका financial condition भी second house कुंडली के देख कर जाना जा सकता है हम किसी भी कुंडली के second house को देख करी जान सकते है कि उस व्यक्ति के speech में कितना दम है वो कितना पैसा कमाएगा इसको पारिवारिक सो कितना मिलेगा वो किन-किन बिमारियों से आप, नाप, कान, चेहरे से इसको जाना पड़ेगा इस संसार में राहू करक राशी में मितुन राशी वालों के second house में transit करेगा राहू अगर शुब होता है तो वैक्ति को मिलनिर बना देता है किसी के जनम कुंडली में अगर राहू शुब है तो वो मिलनिर बनाता है देश के बहुत बड़ा पद कनफर देता है राहू की दशा में राहू शुब होने पर मैंने ऐसे कई लोग देखे हैं जो देश के सर्वोचे पद पर राहू की दशा में पहुँचे क्योंकि कुंडली में राहू शुब स्थान में विरेजमान था ये सबसे बड़ा कारण है मितुन राशी वालों के धन भाव में करका फॉर स्पीच सेगंड हाउस दूतिय भाव में राहू का होना चंद्रमा के घर में और चंद्रमा का उनके वरिश्चिक राशी में साथ नवंबर को देव गुरु भ्रिश्पती से मिलना इस बात का इंडिकेट है फाइनेंस के लिए पैसे के लिए जमीन जायदत खरीदने मकान खरीदने नया आभूशन जोलरी डायमेंड्स प्रिशस टोन या कुछ भी नया बिजनस टार्ट करने के लिए या धन कमाने के ल विदेशों से पैसा देता है दूर प्रांथ से पैसा देता है राहू के कारण आपके स्पीच में डिप्लोमेसी आ जाएगी और राहू के कारण मैं समझता हूं कि ये मितुन राशी वालों का भागे उदे होनी का भी योग है राहू की पजिशन को देखकर रहु के कारण कुछ बुरे लोग भी संपर्प में आएंगे और लॉस देनी कोशिश करेंगे रहु के कारण सेगंड हाउस में है तो आपके थोड़ा स्पीच में भी प्रॉब्लम्स क्रियेट करेगा आपके बॉस के साथ घर परिवार में भी थोड़ा वारतला ठीक से रखेगा जो लोग स्टूडेंट है उनको लाब है बिजनसमेन को लाब है जो लोग नौकरी पेशे में है उनको अपने स्पीच में ध्यान रखना है जगड़े भी करवा सकता है जहां तक धन का संबंध है यह अचानक घटनाओं को करवाता है फानेशल गेन के बहुत बड़ा चांसे से हैं मित्र आगे चलते हैं मिठून राशी वालों के पंचम हाउस फिफ्थ हाउस से हम जान सकते हैं कि व्यक्ति के पास कितना क्रियेटिव टैलेंट है पूरो जनम का पूर्ने उसका चिल्डरन उसका लग कैसा उस पर महरवान होगा कितना क्रियेटिविटी है पांचवे भाव में शुक्र एस्ट्रोजी का सबसे बड़ा राजयोग पंच इसका फिफ्थ हाउस में होना का मतलब है आप कुछ ऐसा क्रियेटिव काम करोगे जिसे बहुत उन्नती पैसा, जॉब में प्रोमोशन, बिजनस का एक्सपांशन, कोई बड़ा एपॉइन्मेंट, एडमिस्टेटिव, जुडिशियल, बुरोक्रेटिक, बैंकिंग, फाइन स्कॉलिस्टिक एचीवमेंट, कोई इंटिलेक्चिल एचीवमेंट, यह कोई अवार्ट्स मिलना, पांचवे घर में राजयोक, मितुन राशी का बहुत शुब, बहुत मंगल और बहुत सम्रिद्धी को इंडिगेट करता है, मित्रों आगे चलते हैं, चटा भाप, एस्ट वरिष्चिक राशी में वरिजमान होकर नवंबर के महिने में महान एस्टलोजी का राजयोक बुद्ध अधित्ययोक बनाएगा, ठीक इसी प्रकार देव गुरु ब्रहस्पती 11 नवंबर को तुला राशी से यात्रा करके वरिष्चिक राशी में प्रवेश करेंगे, और के साथ 7 नवंबर को वरिष्चिक राशी में टकराएंगे और एक कम्बिनेशन जो बहुत लखी, बहुत फॉर्चुनेट गजकेसरी योग का निर्वान करेंगे, यानि कि मितुन राशी वालों के छटे भाब में बुद्ध अधित योग और गजकेसरी योग नवंबर के म आगमन होगा, घर में लक्षमी का आगमन होगा, बिजनस का एक्सपेंशन होगा, लोगों से पुराने रिन लेन देने सब चुकता हो जाएगा, बिमारियां जो चल रही है उनसे मुक्ती मिलेगा, अच्छा डॉक्टर मिलेगा, अच्छा हॉस्पिल्स मिल जाएंगे, और ये राजयोग धन का भी आगमन है, छटे भाप से पुराने रिनो से मुक्ती मतलब धन का आगमन है, गर्जकेसरी यदि मैं आपके किसी कुंडली में देखूं और गर्जकेसरी योग देखूं, इसका मतलब साफ है, जो व्यक्ति देश के बहुत बड़े पद में, या तो और साथ में बुद्ध धित्य योग, गोचर के अंदर, ये भी इंडिकेट करता है कोई जैसे एटमिस्टिडी पोस्ट क्लियर करना, इंडिन फॉरेंग सर्विस या कोई बिरोक्राटिक पोस्ट, या घर में फ्लैग लगना, या बहुत समरिद्धी, या कोई बिजनस के अ मिथुन राशी वालों के सात्वे भाब में, सात्वे भाब में शनी है, सात्वा भाब यानि की विवा का भाब, पती पतनी का भाब, विवा के सुक का भाब, पार्टनर्शिप का हाउस कहते हैं से, शनी यहों तो ब्रस्पती देव गुरू के स्तान में बैटा है, दोनों म पूर्ण Rupe Fightini Friendship तोких कह सकता लेकि vantage je नुकान करेगा शनी जहां बैटता है वह आबात करता है और नुकान करता है शादी की घर में बैठा है यह जरूर रहे कि आपके पार्टनर की एल्थ खराब हो सकती है, विमार हो सकता है, पार्टनर से कोई व्योग हो सकता है, या पार्टनर को तकलीफ हो सकती है, इसलिए शरी का सात्वेगर में थोड़ा सा पार्टनर या कोई बिजनस पार्टनर्शिप है, मन मुटाफ तूट सकता है, या लड़ाई जगड़े हो सकत में कोई litigation हो सकता है, court case हो सकता है, separation हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी रियस्पती, जो की सात्वे भाव का सौमी है, मितुन राशी से, गजकेसरी योग बनाएगा, विरिश्चिक राशी में, तमाम परुश्यानियों के बाद भी मितुन राशी वाले निकल जाएंगे मित्रो आगे चलते हैं, आटवा भाव, आटवा भाव से हम यह जान सकते हैं, हमारे property के बारे में, house, हमारे roots, हमारे संपत्ती, इनके बारे में जान सकते हैं, केतु के आटवे भाव में होना, इस बात को इंडिगर करता है, कहीं से जमीन, जायदात, assets का लाब होगा, कहीं स हमें दूर से किसी रुक्यों पैसे काने का समचार मिलेगा, यह विदेश यात्रा का भी indicated है, यह हमारे homelands से connection को इंडिगेट करता है, यह हमें अपने प्रांत में यात्रा को भी इंडिगेट करता है, यह हमें धार्मिक यात्रा को भी इंडिगेट करता है, केतु का आटव साथवे राटे भाप में हेल्थ का ध्यान रखिएगा, वहान धीरी चलाईएगा, किसी भी लड़ाई जगड़े, कोट के इस लिटिकेशन से दूर रहिएगा, और अपना समय आधहत में की और बिताईएगा, आगे जलते हैं मित्रो नवे भाप, नाइन्थ हाउज से भागे अगे काईठाथा भाव या भागे कैसा होगा, उसके पिता से और में मित्रो नवे भाप में एंटर करेगा ध्यान धाओ, दो नवाभ भागेस्तान जमीन चल रहे हैं उसमें जीत के बहुत धन्सम्रता प्राप्त करना यानि कि लोहा, आयरेन, पीतल किसी इंडस्ट्री, इंजीनियों से लाब होना, किसी बहुत बढ़ इंडस्ट्री में आप अपना स्टेक लगाएंगे वहाँ लाब होना, शेयर मार्केट बिजनस में बहुत पैसा या बहुत बड़े इंडस्ट्री को शुरू करने के लिए मोहिम शुरू करना या आपको कोई अगनी तत्व चीज से बहुत फाइदा है, मंगल का नवे घर में होना फॉज में, डिफेंस में या किसे मिलिटरी फोर्स में बड़े पदमे जाना, सिलेक्ट हो जाना या कोई ऐसे प्रोफेशन में आप जाएंगे जहांपर उर्जा की जुरूत होती है मोटे तोर पर ये भागे को बहुत बड़ा परिवर्तन की और इंडिकेट करता है और इसमें भागे परिवर्तन में कुछ विवाद जंजट भी हो सकता है मित्रो ये था मित्थून राशी वालों का नॉवंबर 2018 कैसे जाने वाला है मैं आप सब को कह दूँ दशाएंचा कैसी भी हो और गोचर चाएंचा कैसा भी हो आप उपाई लेते हैं जेम्स पहनते हैं पुजाबाद सचसंग दानपूर ने करते हैं तो आपको काफी रिलीफ मिलने के आसार नजर आते हैं हमने यहाँ जो भी कहा है यह इन जेनरल गोचर को देखते हों कहा है स्पैसिफिकली अगर जानना है तो पूरे होरोस्कोप की महादशाएं किन किन स्तान पर कुंड़ियां में ग्रह बैटे हों उन सब को देखना जरूरी है कई बार आप में से लोग कमेंट करते हैं सब ऐसा गोचर से तो हुआ नहीं अरे भाई कुंड़ी देखनी पड़ेगी पूरी और साथ में आपकी महादशाओं को देखकर फिर गोचर के इंपेक्ट इन तीनों की पूल एनलिसिस के बाद ही कमेंट्स कि आप एकुरेट कमेंट किया जा सकता है गोचर एक जेनरल ट्रेंड को इंडिकेर करता है जो आकाश में ट्रांजिट हो रहा है उससे क्या फ़ल फलित हो सकता है मित्रों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम मित्व राशी वालों का मोड़ित और पर मोडरित रहेगा नवरात्रे का समय है जिन लोगों का भी मित्व राशी वालों का टाइम अगर अच्छा नहीं चल रहा नौकरी में परशानी है, शादी में परशानी है, प्राब्लम्स चल रही है, तो मैं आप से कहूंगा कि आप अपने जो प्लानेट है मरकरी उसको स्ट्रॉंग करिए, mercury को strong करने के लिए पन्ना को पहनिए कम से कम 5 रती green color के अधिक सथी कपड़े यूज़ करिए चीज़ों के दान करिए और पन्ना के साथ-साथ थोड़ा ज्यादा positive energy को प्राप्ट करने के लिए cat's eye या इससे ketu शान्त होता है और या फिर टाइगर्स आई मैं ज्यादा टाइगर्स आई रेकमेंड करूँगा टाइगर्स आई की माला जरूर पहनिए और देखी कि आपके जीवन ने कितना positive changes आती है टाइगर्स आई से आपका will power बढ़ेगा और कई नए काम करने का मौका मिलेगा नवरात्री का समय है मैं अक्सर आध्यात्मिक यात्रा करते रहता हूँ और जातीर्त यात्रा में यात्रा रहता हूँ मुझे एक यात्रा के दौरान जो मैं अक्सर बोलता हूँ इमालेन योगी मिले कई शब्द मंत्रास दिये जिसके कारण मुझे बहुत दुनिया भर में connectivity मिली, सिक्षा के अंदर भी, astrology के अंदर भी, और भी कई areas में जहां मैं operate करता हूँ, काम करता हूँ, इतनी सिक्षा मिली, आप देखी सकते हैं, बिना पुजापाट, दानपूर्णे, jamstone पैने, कुंड़ी के साब से, आप कभी कर नहीं सकते हैं, मैं आप सब का भला चाता हूँ, और वो divine words में दे रहा हूँ, आप में से कई मुझे कुंड़ी बेशते हैं, मैं कई को जवाब नहीं दे पाता, क्योंकि कुंड़ी देखने में बहुत समय लगता है, कई हो को मैं शौट जवाब देता हूँ, कई लोग जो सामरतेवान है, परसल भी करते हैं और जवाब मांगते हैं, अरे जवाब मांगने में कुंड़ी को बनाना पड़ेगा, उसमें बहुत मैनत लगती है, लोग मैनत का फल भी देना नहीं चाहते हैं, और रिजल्ड भी चाहते हैं, अरे लोग तो ब्राह्मन को दक्षिना भी दे देते हैं, और यह पुर्णे कहीं काम है, तो मैं जनरल बोल रहा हूँ, लोग बिना कुंड़ी के मुझे भेजते हैं, उसको बनाना बहुत मुश्रिल काम है, आप खुद बना के भेजिए पूरा डिटेल में, मैं जरूर उनमें से जवाब दें कोईश करूँगा, कुछ लोगों का मैं कमेंट जरूर करूँगा, सबका नहीं, कुछ-कुछ का मैं करूँगा, मित्रो, नवरात्री चल रहा है, सिद्धी को प्राप्त करिए, कुणली में घ्रह कितना भी खराब हो, साधना करिए, साधना करेंगे, तो पावर मिलेगी, बिना साधना के तो हम भी नहीं बोल सकते, और पावर मिलने के बाद, पैसा, बागी चीज़ें, बाई प्रडेक्ट से अपने अब आना शुरोगी, नवरात्री चल रहा है, मैं फिर से एक मंत्रा रिपीट कर रहा हूँ, इसका अधिक से अधिक जाप 108 करिए, यह वाइब्रेशन मा लक्ष्मी को प्रसंद करेगी, और आपके जीवन में कहां थे, और कहां होंगे छे मेरे बाद स्वाहम देख लेना, वो डिवाइन वर्ट मंत्रा है, जो मुझे हिमालन योगी महराज ने दिया है, वो है, ओम शिरी नामाहा, मैं तरों आज की वारता ही समाप्त करता हूँ, आप सबसे वापस मुलाकात होगी, एक और नए वारता के साथ, एक और नए विशे के साथ, मेरे उपर अपना गुड विशेज और आशिरवाद हमेशा हमेशा बना कर रखेगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बाए. झाल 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